हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग विभिन्न खनिज उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन-कौन से हैं उन्हें हम लोग ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग केवल भारत में प्रथम राज्य को ही याद करेंगे, विश्व में प्रथम देश को हम लोग अगली बार देखेंगे। तो आइए चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, कोयला का उत्पादन करने वाला भारत में प्रथम राज्य कौन सा है? तो इसका उत्तर है छत्तीसगढ़। इसे कैसे हम लोग याद रखेंगे? तो हम लोग जानते हैं कोयला क्या है, कैसे मिलता? तो कोयला छत्तीस रुपये मिलता है। कैसे मिलता? छत्तीस रुपये, जिससे आपको याद रहेगा कोयले के उत्पादन में प्रथम राज्य छत्तीसगढ़ है। छत्तीस से याद रहेगा क्या? छत्तीसगढ़। अब अगला प्रश्न है, हीरा के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन सा है? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश। इसे हम लोग कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग एक हीरे कोहिनूर हीरे के बारे में काफ़ी नाम सुने हैं, ठीक है। कोहिनूर यह कहाँ लगा है? तो महारानी के ताज के बीच में। कहाँ लगा है? महारानी के ताज के बीच में। और बीच से आपको याद रहेगा मध्य अर्थात मध्य प्रदेश। तो हीरा के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट है, तांबा का उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन से हैं? तो तांबा के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। इसे कैसे याद रखेंगे? तो तांबा को हम लोग पढ़ेंगे ताबा। जब तांबा को हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको ताबा दिखेगा। और हम लोग क्या जानते हैं, ताबा के बीच में हम लोग रोटी रखते हैं, तो बीच से क्या याद आएगा? ताबा बीच अर्थात मध्य का, मध्य से मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, लौह अयस्क के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन सा है? तो लौह अयस्क के मामले में भारत में प्रथम राज्य उड़ीसा है। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे यहाँ क्या है, लौह। लौह मतलब आग वाला लौह हम यह ध्यान में रखेंगे। तो लौह से क्या बनता? नए नए डिश बनाए जाते हैं। बिना लौह के अर्थात बिना आग के डिश नहीं बनाया जा सकता। तो जिससे आपको याद रहेगा लौह अयस्क के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य उड़ीसा है।
अब अगला प्रश्न है, चांदी के उत्पादन में तो चांदी किसके पास ज़्यादा होता? तो राजाओं के पास। तो इससे आपको याद रहेगा चांदी राजस्थान। चांदी के उत्पादन में कौन से राज्य है प्रथम स्थान पे? तो राजस्थान। इसे कैसे याद किए थे? तो चांदी सबके से ज़्यादा किसके पास होता? राजा के पास, और राजा से आपको राजस्थान याद रहेगा। नेक्स्ट है, कच्चा तेल के उत्पादन में कौन से राज्य भारत में प्रथम स्थान पर है? तो इसका उत्तर है राजस्थान। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे कच्चा तेल का कुआँ जिस स्थान पर मिलेगा वह स्थान राज्य हो जाएगा। तो इससे आपको याद रहेगा कच्चा तेल राजस्थान। नेक्स्ट है प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस के उत्पादन में प्रथम भारत के राज्य कौन से हैं? तो इसका उत्तर है असम। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग जानते हैं जब गैस कभी लीक होता है, प्राकृतिक गैस, तो हम लोग क्या कहते हैं? लगता है कुछ महक रहा है। ठीक है, शम मतलब कुछ होता है, लगता है शम बदबू कर रहा है या खुशबू कर रहा है। हम लोग जानते हैं गैस से कुछ या तो खुशबू करेगी या तो फिर बदबू। तो यहाँ आपको शम छिपा है, तो इससे आपको याद आ जाएगा शम से असम। नेक्स्ट है बॉक्साइट अयस्क के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन से हैं? तो इसका उत्तर है उड़ीसा। इसे कैसे याद रखेंगे? तो इसे आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें क्या छिपा है? बॉक्स। तो हम लोगों को बॉक्स में अपना डिश को छिपा कर रखना चाहिए। ऐसे भी आप लोग जानते हैं क्या, स्कूल में आपने जब पढ़ा होगा तो बॉक्स में आपको नया नया डिश मम्मी लंच में बनाकर देती होगी, तो जिससे आपको याद रहेगा डिश से उड़ीसा। अब अगला प्रश्न है मैग्नीज अयस्क में कौन से? तो मध्य प्रदेश। इसे कैसे याद रखेंगे? तो मैग्नीज मतलब मेरा जो निज है, ठीक है, मैग्नीज को क्या समझेंगे? मेरा जो निज अर्थात निजी व्यक्ति है वो सबसे के मध्य में रहता है। जैसे मानते हैं यदि आप किसी घर के लाडले बेटे हो तो क्या होगा, अपने माँ बाप के बीच में रहिएगा। तो इससे आपको याद रहेगा मैं निज हूँ जो कि अपने माँ बाप के मध्य में रहता हूँ। इससे आपको याद रहेगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है सोना के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य, तो सोना के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कर्नाटक है। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे आपकी सोना, हम लोग जानते हैं गर्लफ्रेंड को प्यार से क्या बोलते हैं, सोना डार्लिंग। तो हमारी सोना क्या है, बहुत नाटक करती है। तो सोना से आपको याद रहेगा सोना बहुत नाटक करती है, जिससे याद आएगा कर्नाटक। नेक्स्ट है अभ्रक। अभ्रक से, अभ्रक के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कौन से हैं? तो अभ्रक के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश है। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग याद रखेंगे, यहाँ देखेंगे भड़क। भड़क मतलब गुस्सा हो जाना। तो हम लोग जानते हैं जब कोई व्यक्ति भड़क जाता है अर्थात गुस्सा हो जाता है तो उसे कोई चीज़ नहीं दिखता, अर्थात वो अंधा हो जाता है। भड़कने से क्या होता, वो पूरी तरह से अपने क्रोध में अंधा हो जाता है, जिससे आपको याद रहेगा भड़क से अभ्रक और उधर, उधर अंधा से आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है यूरेनियम। यूरेनियम के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान कौन है? तो आंध्र प्रदेश। इसे कैसे याद रखेंगे? यूरे तुमरे नियम बनाते हो। इस पर वह भड़क गया और भड़क कर क्या हुआ, वह फिर गुस्से से अंधा हो गया। यूरे हम लोग कहते ना तुम ज़्यादा नियम कानून पढ़ लिए हो, अर्थात फिर गुस्सा आया, भड़क गया और फिर उससे आपको याद रहेगा गुस्से से अंधा हो गया। अब अगला प्रश्न है टंगस्टन। और क्यों भड़का? तो टांग अर्थात पैर जो है, अष्टन अर्थात उसको क्या कहते हैं, टांग अड़ाना। तो इसे हम लोग याद रखेंगे टंगस्टन को टांग अड़ाना से। तो टंगस्टन कर दिया तो क्या हो गया, फिर वह गुस्सा हुआ और गुस्से से वह अंधा हो गया, जिससे फिर आपको याद रहेगा टंगस्टन आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है कैडमियम। कैडमियम कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे कैडमियम को कैडबेरी से, और जब वो गुस्से में अंधा हो गया तो फिर क्या हुआ, उसे मनाने के लिए लोग क्या दिए उसे, कैडमियम अर्थात कैडबेरी, जिससे आपको याद रहेगा कैडमियम क्यों दिया गया, जब वह क्रोध में अंधा हो गया। तो इन सबों को आप लोग लिंक करके बनाएं, याद रखें कैसे। तो टंगस्टन टांग फैला दिया, टंगस्टन मतलब टांग क्या किया, वो अड़ा दिया, उससे क्या हुआ, वो भड़क गया और फिर बोला तुम नियम ज़्यादा बनाते हो, जिससे वह गुस्सा हो गया। गुस्से में फिर अंतिम में उसके गुस्से को शांत करने के लिए उसे कैडमियम अर्थात कैडबरी का टॉफ़ी दिया गया और फिर वह गुस्सा शांत हो गया। और वैसे ही आंध्र प्रदेश में जितने भी खनिज थे वे समाप्त हो गए। अब आगे है निकेल। निकेल के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान है ओडिशा। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग जानते हैं आयोडीन क्या होता, भोज में बहुत सारे अनजान व्यक्ति आ जाते हैं, क्यों? नए नए डिश खाने के लिए, भोज के डिश खाने के लिए। तो जिससे आपको याद रहेगा कि आप क्या किए, जब आपको मालूम चला वह उसे न्योता भी नहीं पड़ा और वो आ गया है, तो आप बोलेंगे निकल, पहली फुर्सत से निकल। तो याद रखेंगे कब निकाला गया था, तो जब आप किसी की शादी में बिना निमंत्रण के डिश खाने चले गए थे, जिससे आपको याद रहेगा निकेल अर्थात उड़ीसा में प्रथम राज्य है जहां निकेल का उत्पादन सर्वाधिक किया जाता है। नेक्स्ट है क्रोमाइट, यह है उड़ीसा। इसे कैसे याद रखेंगे? तो क्रो मतलब क्या जानते हैं? कौवा। और कौवा यहाँ क्या है? डिश। डिश मतलब भोजन। तो कौवा क्या है? डेली आपका आता है और आपके साथ भोजन कर कर चला जाता है। अर्थात जो भी खाना आप बाहर खुला छोड़ते हैं वो कौवा जो है क्या सारा डिश आपका खा जाता है। तो इससे आपको याद रहेगा क्रोमाइट आपका जो क्रो है वो नया नया डिश खाना पसंद करता है। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए topic के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।